जहिन दोस्तों मैं हूँ आरविसाल आपको पता है कि मैंने इस ससी जीडी के रिजल्ट के आने के बाद एक बीडियो बनाई थी और उस बीडियो पे मुझे लगता है कि पर्सनली अगर मैं अपनी बात करूं तो मैंने कम से कम 10K फोन रिसीप किये हैं इतने दिन में 10K फोन र कोन आया और मैंने कट-off को ले करके सबको सेक्ष्यूर की अभी क्या चल रहा है कि मेरे दिमाग में चीज आया हम लोग भी सोसल मीडिया पर भी रहते देखते रहते क्या चल रहे हैं तो जब भी कोई आपको मुझे लगता है कि डिसगाईस से हो रहे हैं आप या आप डिस् चूप आपको मैं बता दू एक छोटे से एक्जामपल के साथ जैसे पिछली बार आपके यूपी की जनरल की मेरिट 123 ती 123 से यह कट आफ था फिजिकल का और फाइनली यह 134 नमबर गई थी मत तब की 11 नमबर यह मेरिट बड़ी थी अब दिसे कई लोग आपको इस शाप से guys करेंगे कि कोई तो cut up बताई नहीं सकता कैसे cut up बताएगा अरे cut up बताने का scientific आधार होता है जैसे डग जैसे normalization का scientific किसी को नहीं पता है cut up का scientific आधार होता है number of vacancies number of passing students कितने पास हुए थे इसके बाद कितने physical में गए थे कितने medical में छटे थे कितने final हुए थे उस आधार पर अगर आप काम करोगे तो 100% आप यहां पर accurate data दे सकते हो कौन कहता कि cut up कोई नहीं बता सकता मैं बता सकता हूं cut up और मैं पूरे challenge के साथ बता रहा हूं cut up कि कैसे cut up को count किया जाता है तो अगर आप यहां पर देखें तो 11 नंबर आपकी merit बढ़ी है एक result ले रहा हूं 123 को मैं 121 कर रहा हूं out of 100% तो 11 11 बार में मतलब लगभग 9% से उपर 9% आपकी merit बढ़ी है ठीक है भाई अब अगर मैं 140 नंबर मेरिट लूं 140 नंबर मेरिट लूं 140 नंबर का अगर मैं 9% ले लूं तो 149 126 हो जाएगा 149 129% तो बढ़ने अब 126 का मतलब 12 नंबर बढ़ा दूंगा तो 152 तीरपन मेरिट चली जा रही है तो यह अल्रेडी पहले ही जो पर अपलाई नहीं कर सकते अगर यह नाप 9% है तो मैं यहां कह रहा हूं कि यहां मैक्स टू मैक्स 6% कितना 6% पांच परसेंट 6% मेरिट बढ़ने वाली है तो अगर हम 6% इसको बढ़ाएंगे तो 8 मतलब कि आपकी मेरिट पांच से 7 नमबर बढ़ सकती है लेकिन हम यह कह रहे हैं कि 140 वाला अगर दौर नहीं पाएगा तो 149 वालेगा होगा की नहीं होगा मुझे इतना बतादो अगर 101 जिसका 5 नमबर ज़ादा है अगर वो दौर नहीं पाएगा फेल हो जाएगा तो जिसका 4 नमबर ज़ादा उसका होगा की नहीं होगा आप खुद से पूछो कि भाई 10 नमबर ज़ादा वाला अगर दौर नहीं पाएगा मैंने 154 नमबर तक के चाहता हूँ आपका मैं आपको exact cut off बता सकता हूँ exact अगर कोई माई का अलल चैलेंज करे रही बात ये कि exact cut off बता करके फिर बहुत से बच्चे ऐसे होंगे जो ये कहेंगे मेरा इतना ही नहीं मैं मेरे कहने का मतब कितना बढ़ सकता है it may be लेकिन आप result में आए हैं आपका cut off 149 reside है और आपका 149 है तब भी आप पूरी जान लगा कि दवडिये क्योंकि 140 वाला जब फेल होगा तो 149 वाले को मौका मिलेगा बात समझ पारें कि नहीं 30,000,000 बच्चों में कितने बच्चे फेल होंगे आपको idea है कितने बच्चे फेल होंगे आप समझ सकते हैं तो मेरे भाईया आप एक नंबर भी जादा है दो नंबर जादा है तो आपको demoralize होने की जरुवत ही नहीं है आप इत्मिनान से अपना जो अगला step है उसको जितना बढ़िया कर सकते उतना बढ़िया करने का प्रयास करें within time दोड़ने का प्रयास करें वहाँ पे 100% energy जोग दें आपका होगा इसमें कोई दोराय नहीं है physical के बाद final cutoff आसानी से लोग बता सकते हैं मैं आपसे कह सकता हूँ कि मैं आपको जो मैंने आपको cutoff बता दिया है पांच नंबर भी ज्यादा है तो अपने आपको final मान कर दोड़ें इत्मिनान से लेकिन मैं कह रहा हूँ एक नंबर ज्यादा वाले को भी demoralize होने की जरुवत नहीं है तो एक दम जम पुरी जान लगाकर जब तक physical नहीं होता है तब तक ही सुम्मित के साथ दोड़े time बच आई को तो कभी नहीं छोड़ना चाहिए आप सेलेक्ट हो जाएंगे हज्जारों मेरे पढ़ाए जीडी में बच्चे ऐसे हैं जो वहां पर पहुंचके आये दीनी पूस्तेक सर्व अगले एक्जाम के लिए मुझे क्या चाहिए मुझे मैटर भेज दीजी मुझे क्लास ब ओन लिए हैं सबसे मैंने इस चैलेंज के साथ कहा है कि मेरी कॉल रिकार्ड करके रख लो इससे जादा नंबर नहीं आएगा तुम्हारा रोल नंबर छपेगा तो दोस्तों फीजिकल के लिए कमर कसके त्यार रहें आपका रोल नंबर छपेगा इस विश्वास के साथ अप के पहले